यह मंदिर हजारो वर्स पूराना है वेसे तो 500 से 700 वर्स पूर यहांकि जो राजा थे उनको माता जी ने स्वपन में दर्सन दिये लेक्ट मेरे न्यू ब्लॉग में और आज मैं जाने वाला हूं माता चमुंडा के मंदिर में दो चार देन से काफी ठंड पड़ रही है और इस वजह से बहुत मुश्किल से आज दूप निकली है तो मैं ना दो के तयार हो चुका हूं तो चलते हैं मंदिर की तरफ दिखाते हैं आपक मंदिर और चलते हैं मंदिर के अंदर तो मंदिर के अंदर चलना शुरू करते हैं और अभी हम अंदर की तरफ जा रहे हैं तो पीछे जो है वह में गेट है में गेट से विल्कुल अंदर की तरफ चल पड़े हैं मंदिर में जाने के लिए शीडिया लगी हुए है तो मैं शीडियो के माध्यम से तो नहीं जाओंगा मैं जाओंगा एक स्लोप भी है इस तरफ तो इस स्लोप से जाओंगा जैसे कि आप देख रहे हों कि यहां से हैं बहुत सारी सिडिया और मैं सिडियो के चड़ नहीं सकता हूं तो मैं दूसरे रास्ते से उपर जाओंगा मंदिर पे तो चलिए दूसरे रास्ते से मंदिर चब रहे हैं तो यह वो दूसरा रास्ता है जिसके मादम से उपर जा सकते मंदिर तक तो मैं इस रास्ते से उपर जा रहा हूं तो मैं मंदिर के उपर चलना सुरू कर दिया है और मैं यहां से काफी पैदल आराम से चल सकता हूं आराम से जा सकते हैं यहां से गाड़ी अभी जाती हैं त इसके लिए सुविदाइं की गई है पहले तो सीड़िया थी अब यह रोड बन गई है और चमुंदा मतव भागरी के स्थीक सामने है नर्सिंग पुरा भागरी बाड़ी के पाड़ी चड़ता जा रहा हूँ उपर से सोजित का नजारा बहुत खूपसुरूत नजारा आपको दिखाई दे रहा है रास्ता काफी अच्छा है एक्डम बड़ीया रोड है घार सब रासनी से जा सकती है आपको दिखाते हैं मंदिर के दर्शन करते हैं मैं धी करता हूं और आपको भी मंदिर के दर्शन करवाता हूं तो यहां पर आखरके दाष्टा खतम हो जाते हैं और आप को उपर सीडिया चड़कर ही जाना पड़ेगा तो चड़ते हैं सीडिया तो फाइनली मैं मंदिर के गेट पर पहुंच चुक हूं और अब चलते हैं अंदर की तरफ तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं सोज़त का फुरा नजा रहा है कि पीछे से डूप आ रही है इस वज़ इस नारा माता का मंदिर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि यह जो मंदिर है वह स्वेमबू मंदिर मदिर है मतलब इस मंदे को किसी ने बनाया नहीं है यह खुद से प्रकट हुआ हुआ मंदिर है मंदिर के दर्शन करते हैं मंदिर परिसर कुछ इस तरह से दिखाए देता है बहुत ही खुबशूरत मंदिर है यह खुबशूरत मंदिर दिखाए बहुत है आजय को आजय कि तो मैंने मता के दरसंद कर लिया हैं और जयी कि दो है I'm a जयी के आज़्य के वहां मंदीर और सामने माता जी को आए अब मिस्मनिर के बारे में हम पंदी जय से पूचेंगे कि इस लिए तो मंदी के यह मंदिर हजारो वर्ष पुराना है वेसे तो अगर इसकी मतलब तो केता है कि आज से पांसो वर्ष पूर्व यहां के राजा थे उनको माता जी ने स्वपन में दर्शन दिये देखिए मैं यहां विराजमान हूं तो हमारी सिवा पूजा कीजिए तब से हमारे पूर्वजो को यहां के पूजा क्षेवभा दिया है और यह मता चामुंडा जी का मंदिर है साचल मंतमूरतेया है इसमें यह पांच मूर्थियां जे माह मि राजमान वे मा कम चामृंडा है जो वांके वाकल माता है इनको वाकल माते इसलिए बोलते ताकि उनहों ने तोड़ी से एली प मन्ervदाग दरिस्थानी बशा में टेडे को बडा हमाद कि इसलिए वो वाकल माता है यह माता सचायguard्स मारवाडी को मारवाडी हमें ऐर शाकल माता बोल सचकी नहीं मोहत होति हैं यह काले पहरव है में जो लाल दिखतरी है। और वोół है तो गोरे बहरव है इनका मुठियास बहुत पूराना है, कहते हैं कि राजा औरंगजेब उसने अपनी सेना बेजीती मुकाफी मंदिरों को द्वस्त करवाया था उसने, तो सामने के मंदिर को भी द्वस्त करने पर नर्शिंग भाग रिये, वाप ये मंदिर को द्वस्त करने के बाद जो यहां वापस आके दे भी सिकता है, तब माता जी ने उनको समायाजना करने पर उनकी आख ही दे दे दे, तब उन्होंने मंदिर के लिए कुछ यहां पर पोड़िया बनवाई थी, जो अभी नहीं है, यह तो अभी नहीं बनवी है, पहले अप जो आपने देखियों वह पूरानी पुनागर है, वहाँ जाती है, और वहाँ से 30 km पडासला है, वहाँ जाती है, यह टोटल 70 km लंबी गुफा है, और यह मतलब तिकोन आकारब है, यह पूरा बना हुआ है, और कहते हैं के मतलब माता जी के, यह साथ मूर्तिया है न, एक साथ परकट हुई थी, साथ देवे ए और दो पड़ा असलाम है, ऐसे करके साथ देवे एक साथ परकट हुई थी, यह दो पहरवे और इसके मतलब काफी, यह बारासुर नगरी भी गया लाती है, सोजर सिटी, विगे बागवान कृष्ण के टाइम में बारासुर के हजार भुजाय थी, तो बागवान ने सुदर परसदी का कारण यह भी खाहा जाता है, और वैसे को इसके ऐते से काफी है, यह आप देखो जंगल बगर में, काफी तरह के आपको यह मतलब पसुपक्षी मेलेंगे, और उसके साथ साफ बगर है, बहुत है, मगर किसी भी भगड़ों को कभी किसी तरह का लुक्सान नहीं आज तक कही है, मैं आपको गुफा के दर्सन करता हूँ, यह वो जो गुफा है, यह गुफा है, जो अलबक 20 किलो मेटर तक फैली हुई है, जिने इस मंदिर का बहुत ही विस्तरत रूम चे है, हमें इत्यास बताया है, और इसके अंदर एक गुफा भी है, जो मुझे बतानी थे, यह पुनागर भाग ली और 15 लग तक फैली हुई है, यह पूरी तरह से कनेक्टेड है, तीनों तरफ से, तो मंदिर का इत्यास बताने के लिए, और मंदिर में वीडियोग्राफिक करने क के लिए पनीजी का बहुत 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 धन्यवाद, तो उपर से सोजर सिटी कितना खुबसूरत लगता है, सामने जो पाड़ी दिख लिए है, वो नर्सिंग पुरा की बाकर है, और इस पर नर्सिंग जी का मंदिर है, मैं ने दर्सन कर लिया है और यहां पर रसन करने के बाद मुझे एक माता का नणना भक्त मिला है, तो आज मैं उससे भी आपको मिलवाता हूं, तो इसका नाम है वीहान और यह माता का बहुत बड़ा बक्त है, और कुछ करना चाओगा है? और कुछ नहीं, इस वीडियो को और जादा से जादा शेयर करना और सब्स्ट्थराइब करना ए तो मंदिर के दर्सन करने के बाद आप चलते हैं घर की तरह मंदिर से उतरते वक्ति यहां एक साइड में तो यहां पर भी एक छोटी गुपा आए है सजन अजेग है और यहां पर भी फूजा होती है तो महां चमन्ले के दर्सन कर लिए मातारानी दर्सन होती है और अब चलते हैं घर की तरफ और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें तब तक के लिए बबाएं